What's up everyone? Welcome back to the channel. This is day 8 और आज हम एक शानदार चैप्टर चालू करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही प्रैक्टिकल होने वाला है। आज सब लोगों को कमेंट्स में लिखना है sir day 8 done, just 13 more days to go. 8 दिन पूरे हो जाएंगे यार, क्या शानदार तरीके से पढ़ाई कर रहे हो। और Business Studies का हम लोग छठा चैप्टर कर रहे हैं। 50% ऑफ द सिलेबस हो जाएगा तुम्हारा 8 दिन में, 50% ऑफ द सिलेबस। क्या बात है यार, बहुत ही बढ़िया। चलो इस प्रैक्टिकल चैप्टर को चालू करते हैं और काफी नंबर का एग्जाम में आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से समझना। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। शुरू करते हैं सबसे पहले चैप्टर के नाम के साथ। सर चैप्टर का नाम क्या है? देखो चैप्टर का नाम है Marketing Management. Sir Marketing Management का क्या मतलब हुआ? Marketing Management में ना बेटा हम लोग वो सारी एक्टिविटीज के बारे में पढ़ेंगे जो कि रिलेटेड टू मार्केटिंग है। अब सर ये मार्केटिंग क्या होता है? देखो मार्केटिंग ना सेलिंग से एक काफी बड़े लेवल का कॉन्सेप्ट है। कुछ लोग सेलिंग और मार्केटिंग में कंफ्यूज हो जाते हैं। बेटा सेलिंग का मतलब होता है जस्ट माल बेचना, मैंने कोई सामान खरीदा, मैंने उसको बेच दिया, वो सेलिंग हो गया। मार्केटिंग क्या होता है? मार्केटिंग होता है प्रोडक्ट के बिल्कुल शुरू से मार्केट रिसर्च करना, मार्केट के बारे में जानकारी सारी एकत्रित करना, कस्टमर के बारे में जानना, कस्टमर सेगमेंट के बारे में जानना, टारगेट ऑडियंस के बारे में जानना, उसके बाद प्रोडक्ट को अकॉर्डिंगली डिजाइन करना, फिर प्रोडक्ट का ब्रांडिंग करना, प्रोडक्ट की प्राइसिंग करना, फिर प्रोडक्ट को बेचना, उधार में बेचोगे या नहीं बेचोगे उसकी पॉलिसीज बनाना, उससे रिलेटेड आफ्टर सेल सर्विसेज, उसका एडवर्टीजमेंट, उसकी प्रॉपर कस्टमर तक नॉलेज। तो कितना ज्यादा डिटेल्ड कॉन्सेप्ट है, ये सब मार्केटिंग में आता है। तो सर क्या है marketing? Marketing is a process whereby people exchange goods and services for money और for something of value to them. एक पूरा प्रोसेस है जहां पे लोग एक्सचेंज करेंगे गुड्स और सर्विसेज को, या तो पैसे के बदले में और या फिर कोई भी ऐसी चीज देंगे जो उनके लिए वैल्यूएबल होगी। आगे देखो क्या लिखा हुआ है, मार्केटिंग में क्या-क्या आता है। सबसे पहले needs and wants of the customers. Marketing focus करता है प्रोडक्ट पे नहीं, कस्टमर पे। सेलिंग में क्या होता है? माल बेचना है, माल पे फोकस किया जा रहा है, सामान कितने का है उस पे फोकस किया जा रहा है, कस्टमर को क्या चाहिए उस पे फोकस नहीं किया जा रहा। मार्केटिंग में किस पे फोकस करते हैं? कस्टमर पे। कस्टमर को क्या चाहिए, कस्टमर की क्या नीड है, क्या वांट है, उस हिसाब से प्रोडक्ट बनाना। दूसरा, creating a market offering. Market offering का मतलब है एक प्रोडक्ट को ऐसा तैयार करना कि वो पूरा ऑफर के तरीके से लगे। मतलब कि अगर मैं एक कैमरा बेच रहा हूं तो मैं कैमरे के साथ-साथ उसकी बैटरी भी दूंगा, एक लेंस भी दूंगा, एक बैग भी दूंगा, तो पूरा ऑफर बना दिया। मैगी जब मैगी बेचता है तो ये नहीं बोलता मसाला अलग से खरीदना है, मैगी के अंदर ही मसाला भी है, वो बोलता है गर्म पानी डालो और तैयार, तो पूरा ऑफर बना दिया, इसीलिए कितना बिकता है, है ना। तो पूरा एक ऑफर होना चाहिए जो कस्टमर को एकदम पसंद आ जाए। तीसरी चीज कस्टमर वैल्यू, ऐसी चीज बनाओ जो कस्टमर को वैल्यूएबल लगे, जो कस्टमर को लगे this is value for money, है ना। मैगी क्यों बिकती है? कस्टमर को लगता है यार दस बारह रुपए की आइटम है और इसको ले लो, क्विकली फूड हो गया, एक मील हो गई, पेट भी भर गया, काम भी हो गया, तो वैल्यू फॉर मनी चीज लगनी चाहिए। एक्सचेंज मैकेनिज्म, उसके बाद आपको ये डिसाइड करना है कि आप इसको कितने में बेचोगे, मनी लोगे इसके बदले में या इसके बदले में क्या लोगे। एक मैकेनिज्म सेट करना, ऑनलाइन पेमेंट होगा या नहीं होगा, कैश ऑन डिलीवरी होगा या नहीं होगा, एक्सचेंज कैसे करोगे, ये डिसाइड करना भी बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मार्केटिंग में मेजर जो चीजें हैं वो क्या है, needs and wants, market offering, value, exchange mechanism. ठीक है जी। नेक्स्ट क्या आ रहा है बच्चों, फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग। अब देखो मैंने आपको बताया ना, मार्केटिंग एक बहुत ही बड़ा प्रोसेस है जिसके अंदर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। कहां से चालू होगा? Gathering and analysing market information. सबसे पहले गैदर करना, एनालाइज करना मार्केट इंफॉर्मेशन को, मार्केट के बारे में जानकारी, कौन कस्टमर है, किसको मैं टारगेट कर रहा हूं, क्या क-, मेरा कस्टमर इतना पैसा दे पाएगा या नहीं दे पाएगा, पूरा आराम से मार्केट को स्टडी करना, उसको क्या बोलते हैं, gathering and analysing market information. फिर प्लानिंग करना। प्लानिंग का मतलब सारी की सारी प्लानिंग, कितना प्रोडक्ट बनाऊंगा, कितने क्वांटिटी होगा, कितने का बेचा जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन कैसे होगा, आफ्टर सेल सर्विसेज क्या होगा, कितने प्रोसेस से होके बनेगा, पूरी प्लानिंग करना। Plan for increasing the production, promotion, product etcetera. इसके बाद प्रोडक्ट का डिजाइन कैसा होगा, प्रोडक्ट कितने फेसेस से होके गुजरेगा, कहाँ पे मैं फैक्ट्री लगाऊंगा, तो प्रोडक्ट की डिजाइनिंग, प्रोडक्ट की डेवलपमेंट के ऊपर भी अच्छे से डिटेल में चर्चा करना, यह भी मार्केटिंग का ही पार्ट होता है। Then we have standardization and grading. Sir what is standardization, what is grading? Standardization का मतलब उसके लिए एक स्टैंडर्ड शेप, साइज, कलर। आप देखोगे बड़े-बड़े ब्रांड्स के कलर भी सेम होते हैं, है ना। अब आप देखोगे कि भैया मैकडोनल्ड्स दूर से रेड कलर से आपको अंदाजा हो जाएगा, डोमिनोज का ब्लू सा कलर होता है, राइट। तो ब्रांड्स के ना अपने-अपने कलर भी हैं, है ना। तो कलर से भी आप ब्रांड्स को पहचानते हो, तो स्टैंडर्ड कलर भी होता है, स्टैंडर्ड फॉन्ट साइज भी होता है जिसमें वो लिखते हैं, स्टैंडर्ड शेप्स होती हैं, ये सब स्टैंडर्डाइजेशन है। उसके बाद ग्रेडिंग। ग्रेडिंग का क्या मतलब होता है बेटा? अपने प्रोडक्ट को ग्रेड करना कि ये हमारा ए ग्रेड प्रोडक्ट है, ये थोड़ा लो क्वालिटी है तो ये सस्ता है, ये उससे भी सस्ता है। तो ग्रेडिंग का मतलब क्या होता है? हर तरीके के कस्टमर के लिए प्रोडक्ट बनाना, उसको हम ग्रेडिंग बोल देते हैं। उसके बाद आता है customer support services. Customer support services का क्या मतलब है? कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज का मतलब है कि आपने कस्टमर के लिए कस्टमर कंप्लेन सेल बनाए हैं या नहीं बनाए, अच्छी सर्विसेज दे रहे हो या नहीं दे रहे हो।
कस्टमर को जब मौका मिलता है ना, जब उसको ऐसी सर्विस मिलती है तो उसको सेटिस्फैक्शन मिलता है कि हाँ यार मेरी सुनवाई है, मेरे, मेरे को अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कंपनी मेरी सुनती है। तो कस्टमर केयर सपोर्ट सर्विसेज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ये सब मार्केटिंग में ही आ जाता है। तो देखो अभी तक माल बेचने की तो बात भी नहीं आई, सब मार्केटिंग में आ जाते हैं। तो गैदर करना फंक्शन को, इंफॉर्मेशन को, प्लानिंग करना, product designing, development, standardisation, customer support services, ये सारी की सारी चीजें हमारे पास मार्केटिंग में आ जाती हैं। अब मार्केटिंग में और भी फंक्शंस होते हैं सर, और कौन-कौन से फंक्शंस होते हैं? प्राइसिंग, प्रोडक्ट कितने का होना चाहिए, है ना, ब्रांडिंग, उसको हम जेनरिक नेम से बेचेंगे या ब्रांड नेम से बेचेंगे। सर जेनरिक नेम या ब्रांड नेम का क्या मतलब होता है? जेनरिक नेम होता है जैसे मैं बोलूं कि फॉर एग्जांपल साबुन, सोप, तो सारे soap is a generic name. उसके बाद पियर्स, डव, लक्स, दुनिया भर के साबुन आते हैं, वो सब ब्रांड नेम है, तो उसकी ब्रांडिंग करना, पैकेजिंग, देन लेबलिंग, इनको हम अभी डिटेल में पढ़ने वाले हैं, pricing, transportation, after sale services, ये सारी की सारी फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग में आते हैं। जब आप एनसीईआरटी खोलोगे तो आपको 14-15 फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग दिखेंगे, मैंने आपको ऑलमोस्ट सारे बता दिए, है ना। उनको एक बार स्टडी करेंगे एंड हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा। दैट इज, आपको पता होना चाहिए कि मार्केटिंग में कौन-कौन सी चीजें होती हैं, सही है। इसके बाद आता है बच्चों हमारे पास मार्केटिंग फिलोसफीज। हमारे पास कितनी तरीके की मार्केटिंग फिलोसफीज होती है? देखो हमारे पास ना 5 तरीके की मार्केटिंग फिलोसफीज होती है। जब हम मार्केट में उतरते हैं, अपने प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो 5 तरीके का माइंडसेट एक मार्केटर का हो सकता है। सबसे पहला होता है production concept. Sir production concept क्या होता है? देखो अगर किसी इंसान की फिलोसफी प्रोडक्शन की है तो वो फोकस करेगा कि मैं किसी तरीके से लार्ज स्केल प्रोडक्शन करूं, मैं जितना ज्यादा बड़े लेवल पे प्रोडक्शन करूंगा उतना ही मेरा खर्चा कम आएगा। तो प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट में हम किस पे फोकस करते हैं? प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट में बच्चों हम फोकस करते हैं लार्ज स्केल प्रोडक्शन के ऊपर। सर लार्ज स्केल प्रोडक्शन से क्या होगा? देखो जितना बल्क में आप प्रोडक्शन करोगे उतना ही कम खर्चा आएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरा एक रूम है, इस रूम में मैं एक बच्चे को पढ़ाऊं, बिजली का बिल मेरा 500 रुपये आ रहा है, तो पर पर्सन कॉस्ट 500 आ गई। इसी रूम में एक और बिठा लूं तो बिल तो अब भी 500 ही आएगा। अब पर पर्सन कॉस्ट 250 आ गई, 3 बिठा लूं तो, 4 बिठा लूं तो, 5 बिठा लूं तो, तो एक ही रूम में जैसे जैसे मैं नंबर ऑफ कस्टमर्स बढ़ा रहा हूं वैसे वैसे कॉस्ट कम होता जा रहा है या नहीं होता जा रहा है? यही होता है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, स्टार्टिंग पॉइंट होता है प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट का फैक्ट्री, फैक्ट्री से शुरू होता है। मेन फोकस होता है क्वांटिटी ऑफ द प्रोडक्ट, ज्यादा से ज्यादा बनाना, है ना। इससे क्या होगा, एक तो प्रोडक्ट इजीली अवेलेबल होगा और अफोर्डेबल होगा, राइट। अब इसमें हमारा मकसद क्या होता है कि हम ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाएं लार्ज स्केल प्रोडक्शन से। तो जो लोग प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट फॉलो करेंगे वो फोकस करेंगे किस चीज के ऊपर, लार्ज स्केल प्रोडक्शन के ऊपर। दूसरा कौन सा आता है, प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट।
सर प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट क्या होता है? प्रोडक्ट नाम में ही है, प्रोडक्शन पे फोकस नहीं कर रहा मैं, कम बना लूंगा लेकिन गुड क्वालिटी बनाऊंगा जो भी बनाऊंगा। जो लोग क्वालिटी कॉन्शियस होते हैं वो एक प्रोडक्ट के लिए ज्यादा पैसा देने के लिए भी तैयार होंगे अगर उनको गुड क्वालिटी चाहिए। तो ये भी फैक्ट्री से शुरू होगा, है ना। इसमें क्या होगा? Continuous improvement in the quality of the product. मैं हर रोज बेहतर बनाने की कोशिश करूंगा। जैसे मॉडल्स में अपग्रेडेशन आता है ना गाड़ियों में, हर बार नया मॉडल, कुछ ना कुछ नया, कुछ ना कुछ नया, वो प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट पे फोकस करते हैं, right. The focus is on quality. और क्या मकसद होता है? प्रॉफिट कमाएंगे थ्रू प्रोडक्ट क्वालिटी इंप्रूवमेंट्स। अगर क्वालिटी अच्छी देंगे तो कस्टमर अपने आप ज्यादा पे करने के लिए रेडी रहेगा। तो प्रोडक्शन और प्रोडक्ट में क्या फर्क है? प्रोडक्शन में लार्ज स्केल प्रोडक्शन पे फोकस होता है, प्रोडक्ट में जो फोकस है वो प्रोडक्ट की क्वालिटी पे है। ओके, तीसरा कॉन्सेप्ट आता है बच्चों सेलिंग कॉन्सेप्ट। सर अब ये सेलिंग कॉन्सेप्ट क्या है? सेलिंग कॉन्सेप्ट होता है माल को कैसे भी करके बेचना, सेल को पुश करना, किसी भी तरीके से बेचो। आप जितनी भी एग्रेसिव मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज लगा सकते हो लगाओ, लेकिन माल को बेच के दिखाओ। तो इसका फोकस होता है सेल को पुश करना, एडवर्टाइज करना, पर्सनल सेलिंग करना, सेल प्रमोशन करना, कैसे भी करके पैसा कमाना है। और वो पैसा कैसे कमाएंगे? जब सेल बढ़ेगी, है ना। तो अगर सेल पे फोकस किया जा रहा है तो वहां पे सेलिंग कॉन्सेप्ट काम में आता है। प्रोडक्शन हो गया, प्रोडक्ट हो गया, सेलिंग हो गया। नेक्स्ट आता है marketing concept. Sir what is a marketing concept? Marketing concept में हम लोग कस्टमर के सेटिस्फैक्शन पे फोकस करते हैं। हमें नहीं फर्क पड़ता हम लार्ज स्केल बना रहे हैं या नहीं बना रहे, हमें नहीं फर्क पड़ता कि प्रोडक्ट की क्वालिटी कैसी है, हमें नहीं फर्क पड़ता कि माल बिक रहा है या नहीं बिक रहा है। हमें फर्क पड़ता है कि अगर मेरी दुकान पे कस्टमर आया तो वो सेटिस्फाई हुआ या नहीं हुआ। कस्टमर की नीड्स के हिसाब से काम करना है, जो कस्टमर मांगेगा उस हिसाब से काम करेंगे, कस्टमर के अटेंशन को गेन करने की कोशिश करेंगे किसी भी तरीके से। तो इसमें क्या होता है, the main focus is the satisfaction of customer needs. Integrated marketing करना, इंटीग्रेटेड का मतलब कि भैया कस्टमर खुश होगा तो मेरा अपने आप फायदा हो जाएगा। इसका क्या ऑब्जेक्टिव होता है? To satisfy the target market. The basic role of a firm is to identify a need and fill it. आप एक नीड फाइंड करो कि कस्टमर को क्या चाहिए और उसको फिल इट कर दो। लास्ट आता है सोसाइटल मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। सोसाइटल क्या होता है सर? देखो, प्रोडक्शन में लार्ज स्केल प्रोडक्शन करके पैसा कमा रहे थे, प्रोडक्ट में गुड क्वालिटी प्रोडक्ट बना के पैसा कमा रहे थे, सेलिंग में कैसे भी बेचो पैसा कमाओ, मार्केटिंग में कस्टमर के सेटिस्फैक्शन से पैसा कमाओ। सोसाइटल बोलता है भैया पैसा कमा लो, लेकिन सोसाइटी का भी ध्यान रखो। ऐसा नहीं करो कि आप लार्ज स्केल प्रोडक्शन कर रहे हो, यानी कि प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट लगा रहे हो, लेकिन सोसाइटी को हार्म कर रहे हो। ऐसा नहीं करो कि आप गुड क्वालिटी प्रोडक्ट बना रहे हो लेकिन सोसाइटी को हार्म कर रहे हो। ऐसा नहीं करो कि आप माल बेचने के चक्कर में सोसाइटी को हार्म कर रहे हो। कस्टमर को सेटिस्फाई करो बट सोसाइटी का भी ध्यान रखो। तो सोसाइटल कॉन्सेप्ट क्या बोलता है यहाँ पे? The focus is on customer needs but also society's wellbeing. उसके बाद इंटीग्रेटेड मार्केटिंग इसमें भी होगी, यानी यहाँ पे भी फोकस किया जाएगा कस्टमर की नीड्स के ऊपर, but considering the needs of the society as well. इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? कस्टमर सेटिस्फैक्शन और उसके साथ साथ सोशल वेलफेयर। सही है जी, परफेक्ट हो गया। तो ये होते हैं बच्चों हमारे पास पांच प्रकार के मार्केटिंग फिलोसफीज, जिसके आपको पता होना चाहिए प्रोडक्ट कौन सा, प्रोडक्शन कौन सा, सेलिंग कौन सा, मार्केटिंग कौन सा, सोसाइटल कौन सा। ठीक है जी। नेक्स्ट क्या आता है? नेक्स्ट आ रहा है what is a marketing mix. Marketing mix किसको बोलते हैं? अब बच्चों ये मिक्स वर्ड कई बार आएगा। मिक्स का मतलब आप समझ लो इंग्रेडिएंट्स या इंपॉर्टेंट डिसीजंस। जैसे मैं अभी प्रोडक्ट मिक्स बोलूंगा तो प्रोडक्ट से रिलेटेड जितनी भी चीजें आएंगी वो सब प्रोडक्ट मिक्स में आएंगी। अभी मैं मार्केटिंग मिक्स बोल रहा हूं तो मार्केटिंग से रिलेटेड जितनी भी चीजें आएंगी वो मार्केटिंग मिक्स में आ जाएंगी। ठीक है, तो what is a marketing mix? Marketing mix is the combination of variables, यानी बहुत सारी ऐसी चीजें chosen by a firm to prepare its market offering. Market offering तैयार करने के लिए, मैंने बोला ना प्रोडक्ट कोई एक प्रोडक्ट नहीं होता, पूरा का पूरा ऑफरिंग होती है। तो उसको तैयार करने के लिए जो जो कॉम्बिनेशन हमें बनाने पड़ेंगे उसको हम मार्केटिंग मिक्स बोलते हैं। अब मार्केटिंग मिक्स में क्या क्या आ जाएगा? मार्केटिंग मिक्स में चार चीजें आ जाएंगी, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशन। तो चार चीजें कौन कौन सी होती हैं सर? सबसे पहले होता है प्रोडक्ट। भैया जो माल बेचना है वो होना जरूरी है, अगर प्रोडक्ट ही नहीं होगा तो हम क्या कर पाएंगे? कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट इसेंशियल एलिमेंट होता है प्रोडक्ट। अगर मैंने कोई लैपटॉप बनाया है तो मेरे लिए वो लैपटॉप सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट है। Product means goods and services which is offered to the market for exchange. Product के अंदर ब्रांडिंग आता है, पैकेजिंग आता है, लेबलिंग आता है, इसको अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद आता है प्राइस, कि आप प्रोडक्ट को आ, किस पर्टिकुलर रेट से बेचने वाले हो, क्या प्राइस रहने वाला है, है ना। The marketer has to take several pricing decisions. उसके बाद क्या आता है हमारे पास? प्लेस। प्लेस का मतलब किस पर्टिकुलर तरीके से हम उसको कस्टमर तक पहुंचाने वाले हैं। और चौथा आता है हमारे पास प्रमोशन, कि हम किस तरीके से प्रोडक्ट को प्रमोट करेंगे, किस तरीके से हम लोगों की नॉलेज में डालेंगे, किस तरीके से हम लोगों तक पहुंचाएंगे कि भैया हाँ हमारा ये प्रोडक्ट है। आ, सही है जी। तो हमारे पास चार तरीके के पीज आते हैं, जिसमें हम सबसे पहला बोलते हैं प्रोडक्ट, दूसरा है प्राइस, तीसरा है प्लेस, चौथा है प्रमोशन। तो सर इन चारों को क्या हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं? यस, इन चारों को ही हम इस चैप्टर में बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे, आगे लेके चलेंगे कि किस तरीके से क्या-क्या पर्टिकुलर इनके अंदर होता है और किस तरीके से हम अच्छे तरीके से मार्केटिंग करते हैं और इन सबको हम यूज करते हैं अपने प्रोडक्ट को बेचने में और पैसा कमाने में। ठीक हो गया जी। तो गाइज आई होप आपको आज यहां तक का पार्ट समझ में आ गया होगा। आज हम इसको यहीं तक रखेंगे, ज्यादा आगे नहीं लेके चलेंगे क्योंकि ये पढ़ने में आपको थोड़ा सा समय लगेगा, राइट। तो अब आप क्या करो, अपनी एनसीईआरटी उठाओ, एनसीईआरटी उठा के एक बार सारी की सारी रीडिंग लगा लो, सारी मार्केटिंग का मीनिंग हो जाएगा, मार्केटिंग के फीचर्स हो जाएंगे, मार्केटिंग के फंक्शंस हो जाएंगे, मार्केटिंग की फिलोसफीज हो जाएंगी। उसके बाद मार्केटिंग मिक्स, और मार्केटिंग मिक्स में basic 4 P's, product, price, place, promotion. एक बार इनको आज आप लोग देख लो कि प्रोडक्ट क्या है, प्राइस क्या है, प्लेस क्या है, प्रमोशन क्या है, इनके बारे में एक बार बेसिक रीडिंग ले लो। कल की क्लास में हम लोग इनको डिटेल में पढ़ेंगे एक बार और इनको हम समाप्त कर देंगे, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा रखेंगे, चारों के चारों एलिमेंट्स को खत्म कर देंगे कल। एंड डे 9 पे हमारा मोस्ट प्रोबेबली मार्केटिंग भी हो जाएगा समाप्त। ऑल राइट, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं गाइस। आज हम लोग इस चीज को यहीं तक रखते हैं। आप रीडिंग लगा लो, कमेंट करना कोई नहीं भूलेगा, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, कमेंट्स में लिख देना yes sir we are all set, ये हमारा काम हो गया है और अब हम इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लेंगे, right. Thank you so much everyone for joining in. I am gonna see you all super soon. Till then see ya, take care, bye bye.